सब्सक्राइब कीजिए शामा टिप्स चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए ताके आप लोगों को मिल सके हमारी लेटिस वीडियो सबसे पहले हेलो फ्रेंड्स वेलकम टु माई योटूब चैनल फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों को बताने जा रहे हूँ सॉलर लेंप फैक्टरी लगाने का आप लोगों को मिल रहा है अच्छा मौका और आप लोग इस फैक्टरी को लगा के अच्छी खासी कमाई भी कर सकते हैं प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी चाहते हैं कि देश में सॉलर एनर्जी का इस्तमाल बढ़े और इसके लिए उनकी सरकार कई तरह की इसकिम शुरू की है इसका असर भी दिखने लगा है और देश में सॉलर प्रोडेक्ट की मार्केट तेजी से भी बढ़ती जा रही है करना चाहते हैं तो आप लोग सॉलर लेंप बनाने की कमपनी शुरू कर सकते हैं सरकार की वज़ा से बैंक भी ऐसे बिजनेस को लोन देने में काफी इंटरस्ट दिखा रहे हैं इसलिए फ्रेंड्स आपके लिए यह एक अच्छा मौका हो सकता है तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में आप लोगों को बताऊँगी कि इस बिजनेस को आप लोग कैसे कर सकते हैं शुरू और इसमें आप लोगों को कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा equipment पर 3,5 लाख रुपे में खर्च करने होंगे इसमें आपको drill machine, grider, high voltage, breakdown tester, auto transformer, insulation tester, testing setup, digital multimeter, voltage, stabilizer, computer printer आदी आप लोगों के इसमें शामिल होंगे इनकी installation पर लगबग 1,5,000 रुपे खर्च होंगे यानि की 5,30,000 रुपे का investment fixed capital पर आप लोगों को करना होगा फ्रेंड्स अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इसमें जो हम raw material लेंगे उसपे हमें कितना खर्च करना होगा नहीं हजार solar lamp बनाने के लिए आपको लगबग 17,000,000 रुपे के raw material की ज़रत पड़ेगी इसमें solar PV module, battery, LED, switch, input connector, modern plastic cabinet, fuse, cable, PCB, semiconductors, recitors, capsitors, transistor, electro mechanical component आदी आपके शामिल होगे अगर हम लोग project report की मानें तो एक solar lamp पर आपको लगबग 17,000,000 रुपे का raw material यूज़ करना होगा इसके साथ साथ friends अगर आप लोग एक factory को लगाते हैं तो आप लोगों को कैंदर सरकार का support भी मिल सकता है प्रधान मंत्री नरंदर मोधी ने 2 करोर रुपे तक के लोग बिना किसी security के दिलवाय जाता है आप इसके लिए जिल्ला उद्यो कैंदर से संपर्क कर सकते हैं या फिर लोग के लिए apply करते वक्त आप बैंक से कह सकते हैं कि आपको कैंदर सरकार की credit guarantee scheme के तहट loan दे आप बैंकों द्वारा MSME category को दिये जाने वाले loan के लिए apply कर सकते हैं इस scheme के तहट आपको 80 फिज़वी तक loan भी मिल सकता है फ्रेंट्स तो आप इस तरीके से इस business को शुरू कर सकते हैं क्योंकि सरकार भी इस business को करने के लिए आपकी मदद कर रही है तो आप लोग आसानी से इस business को शुरू कर सकते हैं फ्रेंट्स अब मैं आप लोगों को बताऊंगी आप लोगों का कितना profit होगा इस business को करने में यदि फ्रेंट्स आप साल भर में 12,000 solar lamp बनाते हैं तो आपका सारा खर्च मिला कर 2,43,66,000 रुपे आएगा जिसमें depreciation और interest भी सामिल है जबकि यदि आप लोग एक lamp बाइस सो रुपे के rate पर बेजते हैं तो आपका साल आना turn over 2,64,000 रुपे होगा और आपकी कुल बचत 20,33,000 रुपे होगी तो फ्रेंड्स आप लोग भी इस अच्छे से मौके को गमाएं नहीं आप लोग भी solar lamp factory बनाने का मौका पा सकते हैं और इस business को करने के लिए सरकार भी आपकी काफी मदद कर रही है तो फ्रेंड्स आप लोग भी इस business को शुरू करें और अच्छी आंधनी कमाएं फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी द्वारा दी गई ये information कैसे लगी प्लीज अपने comments के द्वारा मुझे जरूर बताएं और अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को शेर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू फार वाचिंग माई वीडियो